Hello everyone, Vishali here, welcome back to my channel. So आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप ये pajama set two and half metre fabric में कैसे बना सकते हो। सो, ये पार्ट टू है इस सीरीज़ की, क्योंकि इससे इस सीरीज़ का जो पार्ट वन था वो वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, जिसमें मैंने आपको ये वाले पजामा सेट बनाना बताया था। एंड अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले मैंने फैब्रिक को एक बार लेंथ में फोल्ड किया है, उसके बाद में एक बार विड्थ में फोल्ड किया है। तो इस तरीके से फैब्रिक की फोर लेयर्स हो जाएंगी। हम फ्रंट और बैक पार्ट की कटिंग एक साथ करेंगे। मुझे पजामे की टोटल लेंथ 34 इंचेस चाहिए, 1 इंचेस एक्स्ट्रा लेंगे बॉटम फोल्ड के लिए एंड ऊपर की तरफ से 2 इंचेस की हम बेल्ट बाद में ऐड करेंगे, क्योंकि मेरे फैब्रिक में इस तरीके का प्रिंट है। सो सबसे पहले इस पार्ट को कट करके अलग कर लेंगे। इस वाले से हम बाद में स्लीव बनाएंगे एंड नीचे वाले से हम टॉप कट करेंगे। इसको एक बार टर्न करेंगे, ऊपर से दोनों पार्ट्स को अलग कर लेंगे। अब फैब्रिक को एक बार हटाएंगे एंड जो बीच वाला फैब्रिक है उसको एक बार घुमा लेंगे इस तरीके से, ताकि सारे फैब्रिक में सेम प्रिंट हो। अब फिर से फैब्रिक को एक बार घुमा देंगे ताकि फैब्रिक की जो फोल्डेड साइड है वो हमारी साइड हो। अब मेजरमेंट के लिए आप प्लाजो, जीन्स या फिर पजामा का भी यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे इस क्रॉप पैंट का यूज़ कर रही हूँ, जिसकी मेकिंग की वीडियो मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। पैंट के बेल्ट वाले पार्ट को फैब्रिक से ऊपर की तरफ रखेंगे। अगर आपको पजामा में साइड पॉकेट लगानी हो तो यहाँ से आपको फैब्रिक को कट करना होगा, बट मैं इस पजामा में पॉकेट्स नहीं लगा रही हूँ, सो इसे कट नहीं कर रही हूँ मैं यहाँ पे। अब पैंट की क्रोच वाली साइड को यहाँ से उठाकर स्ट्रेट रखेंगे, क्योंकि ये ऊपर से स्ट्रेट एंड नीचे से हल्का सा राउंड होता है। बॉटम होल मुझे 12 इंचेस चाहिए और इसको ज्वाइन करेंगे एंड इसको कट करेंगे। अब ऊपर के दो पीसेस एंड नीचे के दो पीसेस को एक साथ स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद में इसे मिड से पकड़कर स्टिच वाले पार्ट को हमें मिड पर लाना है।
और इस वी शेप को स्टिच करना है। मैंने बेल्ट की विड्थ इसके जितनी ली है एंड लेंथ मैंने फाइव इंचेस लिया है एंड इसको इधर से स्टिच कर लेंगे। अब स्टिच वाले पार्ट को सेंटर पर रखेंगे, पजामे को राइट साइड पे टर्न करेंगे और वीडियो में दिखाए अकॉर्डिंग बेल्ट को पजामे के साथ स्टिच करेंगे। पजामे को रॉन्ग साइड पे टर्न करेंगे। पहले फैब्रिक को हाफ इंचेस तक फोल्ड करेंगे एंड then इसको फिर से एक बार फोल्ड करेंगे। टू इंचेस तक छोड़ते हुए बाकी को स्टिच कर लेंगे। अब अपनी वेस्ट से थ्री से फोर इंचेस कम एक इलास्टिक लेंगे एंड इसको ओपन पार्ट में से सेफ्टी पिन की हेल्प से इंसर्ट करेंगे एंड दूसरी साइड से इसे बाहर निकालेंगे एंड इलास्टिक की दोनों एंड्स को एक साथ स्टिच कर लेंगे। अब इस ओपन पार्ट को भी स्टिच करेंगे। मैंने बॉटम पार्ट को भी डबल फोल्ड करके स्टिच कर लिया है और इसी के साथ हमारा पजामा रेडी है। अब हम टॉप की कटिंग करेंगे। अब फैब्रिक को डबल फोल्ड करेंगे ताकि फैब्रिक की फोर लेयर्स हो जाएं। ये ओपन पार्ट एंड यहाँ पे फोल्डेड साइड है। फैब्रिक की फोल्डेड साइड पर कुर्ती को रखेंगे, नेक, शोल्डर और आर्म होल के लिए मार्क लगाएंगे। सो गाइज, यहाँ पे मेजरमेंट के लिए मैं अपनी Short Kurti का यूज़ कर रही हूँ। इसका ट्यूटोरियल मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ कि मैंने कैसे एक दुपट्टे से कुर्ती क्रिएट की थी, तो इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अब यहाँ से वन इंचेस एक्स्ट्रा लेंगे स्टिचिंग के लिए। इसे यहीं तक रखेंगे क्योंकि इसके नीचे हम स्लिट रखेंगे जैसे कुर्ती के अंदर होती है। फ्रंट नेक हम फोर इंचेस लेंगे एंड इसे राउंड शेप देंगे इस तरीके से। सो, सबसे पहले आपको इस वाले पार्ट को कट करना है एंड इसके बाद में बीच वाले पार्ट को हटाकर सिर्फ फ्रंट के नेक को कट करना है। सो, ये हमारा बैक एंड ये फ्रंट पार्ट है। फ्रंट पार्ट के ऊपर बैक पार्ट को रखेंगे एंड दोनों शोल्डर को स्टिच कर लेंगे। अब रिमेनिंग फैब्रिक से हम स्लीव कट करेंगे। सो फैब्रिक को हमें डबल फोल्ड करना है ताकि फैब्रिक की फोर लेयर्स हो जाएं। अब इसे एक बार इस तरीके से टर्न करेंगे कि जो ओपन पार्ट है वो हमारी साइड हो, ये फोल्डेड साइड एंड यहाँ पे एक ओपन और एक फोल्डेड साइड होगा। तो जो मेरे पास रिमेनिंग फैब्रिक है इसकी लेंथ मेरे पास है थर्टीन इंचेस। अब आपको कुर्ती की स्लीव को रखना है एंड यहाँ से ये वाली मार्किंग लेनी है एंड यहाँ से वन इंचेस एक्स्ट्रा लेंगे एंड इसको नीचे तक एक्सटेंड करेंगे।
और इसे कट करेंगे। कट करने के बाद स्लीव को हमें टॉप के साथ स्टिच करना है। सो सबसे पहले इस दोनों साइड्स को टॉप के साथ पिन लगाकर सिक्योर कर लें एंड then mid point को सिक्योर करेंगे और इसे स्टिच करेंगे। सेम प्रोसेस को हम दूसरी साइड पे रिपीट करेंगे। इसके बाद टॉप को शोल्डर से पकड़कर हाफ में फोल्ड करेंगे एंड दोनों साइड्स को स्टिच कर लेंगे। नेक को भी डबल फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। सो गाइस, बाद में मैंने डिसाइड किया कि मुझे स्लिट चाहिए, सो मैंने इसे टू एंड हाफ इंचेस तक ही मैंने इसे स्टिच किया था। इसके बाद में जो नीचे वाला फैब्रिक है उसे हाफ में पहले फोल्ड करेंगे, देन एक बार और इसे फोल्ड करेंगे और इसे पिन से सिक्योर करेंगे। सेम हम इसकी जो दूसरी साइड है, बैक साइड, वहाँ पे भी प्रोसेस को रिपीट करेंगे। हमें स्लिट उसी तरीके से फोल्ड करनी है जिस तरीके से हम कुर्तीस में फोल्ड करते हैं। सो ये कुछ इस तरीके का वी शेप का दिखेगा एंड इसको इस तरीके से स्टिच करेंगे। दोनों साइड्स पर स्लिट रेडी करेंगे एंड जो बॉटम पार्ट है उसको पहले हाफ इंचेस तक फोल्ड करेंगे, देन अगेन इसको हाफ इंच तक फोल्ड कर लेंगे एंड इसको स्टिच करेंगे। एंड इसी के साथ हमारा टॉप भी रेडी है। सो गाइज, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी इसे शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही और अमेजिंग वीडियोस के लिए। सो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.